Hello everyone, let's go back. दोस्तों, हमारा एक वीडियो था जिसमें मैं आपको बताया था कि आप अपने सिस्टम में HEVC वीडियो एक्स्टेंशन फ्री आफ कोस्ट कैसे इंस्टाल कर सकते हैं और इस एक्सेंशन का काम होता है आपके सिस्टम में उन वीडियो को प्ले करना जो normally हमारे system में play नहीं होते बट हमारे पास काफे सारी queries हाई जिसमें हमसे ये पुछा गया कि हमने install दो कर लिया बट what if अगर हमें इस HEVC video extension को uninstall करना हो तो इस शीच का solution आपको मिलेगा आज के वीडियो में तो वीडियो को end तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो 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 हमें HEVC video extension जो है अगर आप उसे सर्च करते हैं अपनी control panel में और नॉर्मल यह से हम जादे control panel programs and uninstall a program आपको यहाँ पर कही पर भी उस extension को देखने नहीं मिलेगा तो आप question यहाँ आदा है कि आखे आप उसे uninstall कैसे करेंगे simple solution है आपको simply यहाँ पर click करना है और यहाँ पर आप लिखेंगे add or remove programs simply आप add लिखें यह सारे की सारे settings आपके सामने आ जाएंगी और इस screen में अगर आप देखें आप इसे जोड़ा scroll down कर ले और यहाँ भी आपको देखने मिल जाएगा HEVC video extension from device manufacturer आपको simply इसे uninstall कर लेना है and you are good to go आपके system से HEVC का जो video extension है वो completely remove हो जाएगा I think यह छोड़ा सा वीडियो आपके लिए useful होगा और अगर यह वीडियो useful लगा है तो प्लीज वीडियो को जाज़े सारे like करें share करें और चैनल को subscribe करना ना बूले Thank you